असलाम लिएक्षम आज जो मारे टापिक है वह इंटरनेश्टनल एलेशन्स पार्ट टू का टॉपिक है क्षिट टॉपिक फॉर्ण पॉलिस्य आफ सलेक्टड कंट्रीज जिसमें कुछ स्लेक्टेड कंट्रीज की जो है सेलेबस अकॉर्डिंग जो सेलेबस है मैंने डिसकू की है जो हम थोड़ा-थोड़ा करके डिसकस करते हैं फॉर्स जो पॉलिसी है इंटरनाश्ट इंटरनाश्ट रिलीशन्स में फॉर्ण पॉलिसी युनाइटिज स्टेट्स की है तो उसमें हम देख रहते हैं सूपर पावर की क्या-क्या फॉर्ण पॉलिसी हैं फॉर्ण पॉल इंट्रेस्स के साब से foreign policies बनते हैं तो superpower जो अभी United States है इसकी foreign policy को हम देखते हैं उसका जो foreign policy है वो अपने major allies को देखकर और इनके जो United States है वो अपनी national interest को देखकर फिर अपनी foreign policies को allies के साथ या interpreted करता है ठीक है इसके challenges और opportunities भी बहुत ज़्यादा इस सेट को करनी पड़ती है फेस इसके बाद जैसे हम example ले ले लेते हैं mental maintaining global leadership global leadership को maintain करना इसके बाद है जो भी मतलब की globally leadership वो अपना drove जैसे या image है वो maintain करता है फिर इसकी foreign policy में second जो है वो countering China's rise ये current foreign policy है इसकी तो चाइना का rise उसको control करना इसको ठीक है उसके बाद है promoting democracy और human rights human rights को promote करना और democracy को promote करना इसकी अभी है कि ये human rights को हमेशा prevail करता है human rights को देता है लेकिन कभी का बाद जो जब इसकी national interest के खिलाफ होता है तो वह human rights को इतना importance नहीं देता वरना यूएस से बढ़कर human rights को जादा value को और कोई नहीं करता इसके बाद responding to global crisis जो भी global crisis है जिसमें Palestinian Palestine कश्मीर और दूसरे Ukraine Russia और जो भी current scenarios के हैं तो इसको respond करना यह United States की foreign policy में आता है अभी हमारी second Russia की foreign policy United States के बाद China और Russia वह वह वाहिद states हैं जो मतलब कि जो ताकतवर और दूसरे दूसरे चीजों के साब से अभी global world में influence करती हैं रश्या जो है वह पहले से सोवेट यूनिन और इनकी वज़ा से दूसरे इसके मतलब अलग-अलग हर किसी country's के बास powers होते हैं तो रश्या जो है वह powerful भी है United States के बाद और चाइना के बाद भी तो इसका देख लेते हैं इसका जो है वह current scenario में relationship with the west through trading और इसके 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 इलावा भी है रोल इन रीजिन conflicts भी बहुत जादा रोल प्ले करता है रश्या इसके बाद जैसे हम एक्जेंपल्स ले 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 foreign policies की current कैसी है expanding its sphere of influence तो यह अपना influence जो है वह expand करता है overall इसके बाद challenges जो भी United States की तरफ से इसको आते हैं उनको भी control करता है और अपनी influence है वह बढ़ाता जाता है फिर securing its border and interest इसका जो है वह border अपने security करता इंट्रेस्ट भी इसके बाद है modernizing its military अपनी military को ना वह बहुत जादा modernize करता है तो रश्या की सबसे जादा जो खुबी कहीं जाए वह अपनी military को बहुत जादा advanced और modernize करता रहता है ठीक है second है इसकी third जो है हमारी foreign policy का topic चाइना का चाइना जो है वह अभी emerging power है economic power भी है और in future यह superpower भी होगा ठीक है अब है इसकी overview China's growing influence चाइना को जो जैना को influence है वह one bell one road initiatives के थ्रू बढ़ता जा रहा है अभी और इसकी जो foreign policy है वह relationship with the United States and other major powers इसकी relationship भी है बहुत जादा United States के साथ भी और दूसरी major powers के साथ भी यह इसका जो one bell one road initiative है यह बहुत जादा यह ऐसा इसका project है जो इसका superpower बनने में और trade war में इसका बहुत जादा इसका influence करवाने के लिए helpful है जिसमें अब हम further examples देख लेते हैं जिसमें asserting its leadership in Asia इस एशिया में इसकी leadership asserting हो रही है ठीक है expanding its economic and military power military और इसकी economic power जो है वह बढ़ रही है वह अपना explain कर रहा है फिर है promoting its own model of governance इसने अपना खुद का अपना model दिया है governance का ताकि यह मतलब की कैसे governance को हमें प्रोमोड करना चाहिए ठीक है challenging the existing international order international order जो है वह एक्जिस्ट कर रहा है यह उसको challenge करता है जैसे अगर हम international relations के साफ से देखें तो liberalization जो है वह चाइना की policy में है तो international relations part two के तहट आपको यह भी करना है कि आपको according to जो जो theories है वह आपको apply भी करनी है तो US की theory में और Russia की theory में foreign policy में आप लोगों को जो policy लगानी पड़ेगी जो theory लगानी पड़ेगी वह realism की theory होगी लेकिन जब चाइना का आएगा तो चाइना की जो policy है या theory है वह है liberalism के उपर तो liberalism जो है वह चाइना की policy है new liberalism और new realism जो है वह रश्या और US के policies है कि उनको सिर्फ अपना influence और अपना फाइदा चाहिए so thank you for watching our video so इसके बाद जो है हमारा United Kingdom और further चीज़ें आएंगी तो तब तक के लिए thank you और thank you for watching और वीडियो अगर आपको कोई भी इन में सी question या कोई problem आ रही है तो आप हमसे discuss कर सकते हैं और further वीडियो उसके लिए हमारे चैनल को subscribe कर जीज़े थैंक यू कर दो